जय श्री राम। दोस्तों, अभी का जो सबसे हाईएस्ट टीआरपी वाला सीरियल है वो है रामायण, जो चल रहा है काफ़ी तेज़ी से। तो दोस्तों, इसके ऊपर आज हम मैं बात करूंगा और आपको बताऊंगा कि श्री राम का जो किरदार करने वाले जो arun govil जी हैं, उनका मतलब उस समय जो उन्होंने रोल किया था राम जी का रामायण में, तो उनको कितने फीस मिले थे उनका मैं सभी डिटेल्स में बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको, उनका जो किरदार जो लोगों ने सहारा, जिस तरह से लोगों ने प्यार दिया कि एक तरह से कह सकते हैं कि श्री राम भगवान की मूर्ति उनके छवि के रूप में अपने मन में बसाया, अपने घरों में एक पिक्चर फ्रेम बना करके टांगा और उनका पूजा करते रहे लोग। तो दोस्तों, इसके बारे में बताऊंगा आपको कि वो कितने पैसे कमाए इस सीरियल से, उन्होंने कितने फीस चार्ज किए। तो इससे पहले मैं बता दूं आपको उनके बारे में पिछली थोड़ी सी अगर डिस्कस, डिस्कस नहीं किया जाए, आप लोगों को अगर नहीं बताया जाए कि रामायण में आने से पहले उन्होंने क्या-क्या किया था, उनका क्या किरदार था, अगर इसके बारे में थोड़ी सी आपको अगर जानकारी ना दो तो ये सही नहीं होगा। इसलिए मैंने काफ़ी रिसर्च करने के बाद मैंने रिसर्च किया है इसके ऊपर और बनाया है, इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बता दूं आपको कि arun govil जी ना ही एक्टर हैं, वो प्रोड्यूसर भी रह चुके थे। उन्होंने एक भाषा में नहीं, काफ़ी भाषा में काम किया था, जैसे हिंदी, भोजपुरी, ब्रज भाषा हो, उड़िया हो, तेलुगु हो, इन सब में उन्होंने काम किया था। लेकिन उनको बेस्ट, मतलब सबसे महत्वपूर्ण कि उनको पहचाना गया श्री राम का किरदार के लिए। रामानंद सागर, रामान, सॉरी माफ़ करिएगा, ramanand sagar द्वारा प्रेजेंट रा, रामायण में उनको राम का रोल जो किरदार दिया गया था, उनसे उनको सबसे ज़्यादा मतलब कह सकते हैं कि उनको पहचाना गया। और उन्होंने सबसे पहला अपना डेब्यू जो किया था बॉलीवुड में, वो प्रहस्तनंदा की पहेली से 1977 में किया था। उसके बाद उनको स्टारडम मिला, मतलब कह सकते हैं कि एक हीरो का रोल जैसे कहते हैं उनको मिला, उसको कनक मिश्रा द्वारा सावन के आने दो उन्नीस सौ उनासी में, और उन्नीस सौ उनासी में ही उनको सत्यम बोस द्वारा सच को आँच नहीं, इसमें उन्होंने ये दो उन्नीस सौ उनासी में उन्होंने काम किया जिसमें उनको स्टारडम मिला था। उसके बाद उन्होंने एक स्मॉल स्क्रीन डेब्यू भी किया था, जैसा आप लोग भी जानते होंगे, विक्रम बेताल 1985 में जो आई थी, उसमें उन्होंने भी रोल किया था और उनको भी ramanand sagar ने ही बनाया था विक्रम बेताल को। उसके बाद जो आया लाइफ चेंजिंग रोल, जिसे कह सकते हैं कि सबसे बड़ा रोल ramayan। रामायण में ramanand sagar ने उनको राम बनने का ऑफर दिया था। राम का रोल उन्होंने 1986 में ramanand sagar ramayan जो उन्होंने बनाया था 1986 में बनाए थे और उनको उन्नीस सौ सतासी में बहुत बड़ी सक्सेस मिली, उन-, इसलिए उनको अवार्ड भी मिला था, अपत्रन award in best actor in leading role category. Leading role category में उनको बेस्ट एक्टर 1988 में भी दिया गया था। उसके बाद से जब ये रामायण में सक्सेस मिला, उनके बाद एक और सीरीज स्टार्ट हुई उत्तर रामायण। उत्तर रामायण यानी लवकुश कांड। लवकुश कांड में भी उनको राम का ही रोल दिया गया था। मैं बता दूं आपको कि ये बहुत बड़ी स्टारडम जो उनको मिली, इसके पीछे उनका मेहनत, उनकी मशक्क़त कह सकते हैं, उनकी डिसिप्लिन, ये सब उन मिल करके उन्होंने ये सब पालन किया, जिसको उन्होंने रामायण में जिस तरह से राम का किरदार उन्होंने निभाया, सभी को मतलब कह सकते हैं कि तृप्त कर दिया। और उन्होंने एक राम की छवि जो सबके नज़र में, सबके दिलों में बसाया, तो ये बहुत ही बड़ी बात थी। और मैं बता दूं आपको कि उनको जो पैसे दिए गए वो अप्रॉक्स अमाउंट लगभग 40 लाख दिए गए उस समय में, 1986 में जब ये रामायण बना उस समय उनको लगभग मतलब कह सकते हैं 40 लाख रुपए दिए, अप्रॉक्स अप्रॉक्स अमाउंट में बता रहा हूँ आपको कि 40 लाख रुपए उनको दिए। साथ ही ये पैसे ही नहीं थे, लोगों का प्यार मिला, उतना रिस्पेक्ट मिला उनको, इतनी बड़ी स्टारडम मिली उनको। अभी तक लोग अभी भी जब घर में बैठ के, अभी भी मैं जो वीडियो बना रहा हूँ अभी रामायण चल रही है, तो यानी अभी भी बैठ करके लोग उनको उसी श्रद्धा से देखते हैं जिस समय 1986 से 1990 के बीच में ये जब रामायण जब टीवी में आया तो तहलका मचा दिया था पूरा, टीआरपी पूरा, मतलब घरों लोग रास्ता कह सकते हैं घरों में बाहर में सब रोड सुनसान हो गए थे, घर में सब बैठ करके, यहाँ तक कि लोग घर में दिए अगरबत्ती जला करके देखते थे कि राम भगवान आएंगे, और उनका यही मूर्ति अपने दिल में बसाए अभी भी बैठे हुए हैं। तो इनका असर इस तरह था कि लोग पागल हो गए थे देखने के लिए एकदम पूरा। और उनको निजी, अगर अगर उनको कह सकते हैं कि निजी जीवन में भी लोग उनको राम भगवान की तरफ पूजते भी हैं। तो दोस्तों यही तो न्यूज़ था। और उनकी प्रॉपर्टी की अगर बात करें तो लगभग उनके पास 35 करोड़ की प्रॉपर्टी है। तो दोस्तों लगभग मैं बता रहा हूँ आपको, कोई इसका कोई एग्जैक्ट फिगर नहीं है, और ये सब जो अमाउंट बताया मैंने लगभग ही बताया, अमाउंट बताया। तो दोस्तों यही था वो न्यूज़। आशा करता हूँ ये न्यूज़ आपको अच्छा लगा होगा, तो लाइक कर देना, SHARE कर देना दोस्तों भी ज़्यादा से ज़्यादा। आपने अभी तक अगर मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर देना, बेल की घंटी जरूर बजा देना ताकि आपको इस तरह का न्यूज़ पहले मिल सके। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।